Hello everybody, welcome to my channel. तो बहुत टाइम से लोग बोल रहे हैं एक्सेल पर एक screen recorder बताओ जिसमें आप लोग अच्छे से रिकॉर्ड कर सकते हो, लैग फ्री रिकॉर्डिंग कर सकते हो अच्छी क्वालिटी में और एडिट भी उसमें कर सकते हो। तो बस आज मैं आपके सामने एग्जैक्ट वही चीज लेके आ गया हूँ, एक ऐसा screen recorder जिसमें आप लोग हाई क्वालिटी रिकॉर्डिंग तो कर ही सकते हो, उसके साथ साथ हाई क्वालिटी एडिटिंग भी कर सकते हो। तो उस ऐप का नाम है Wondershare democreator. इस ऐप के बारे में पहले भी बात की है मैंने, बट उन्होंने रिसेंटली अपना एक अपडेट लाया है सिक्स पॉइंट जीरो, जिसमें उन्होंने बहुत सारी चीज चेंज की है, इंप्रूव की है। इससे आपका रिकॉर्डिंग है वो और ज्यादा स्मूथ हो जाएगा और ज्यादा लैग फ्री हो जाएगा और आपकी जो एडिटिंग है वो और ज्यादा अच्छी होगी। तो चलो वो सारे फीचर्स हम लोग साथ में देखते हैं और मैं एक्सप्लेन करूंगा आपको कैसे यूज करते हैं सॉफ्टवेयर बहुत ही इजीली। तो यहाँ पे हम लोग आ गए डेमो क्रिएटर की वेबसाइट पे, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में मिल जाएगा। और यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि डेमो क्रिएटर विंडोज के लिए और मैक ओएस के लिए फ्रीली एकदम अवेलेबल है। तो यहाँ पे आपको फ्री डाउनलोड पे क्लिक करके इजीली डाउनलोड कर लेना है। तो डाउनलोड करने के बाद आपको ऐसा कुछ इंटरफेस देखने को मिलेगा। आपको यहाँ पे सिंपली इंस्टॉल पे क्लिक करना और इजीली बहुत फास्ट इंस्टॉल हो जाएगा। यहाँ पे इंस्टॉल होने के बाद यहाँ पे स्टार्ट now पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे वो पूछेगा आपको किसके लिए सॉफ्टवेयर यूज करना है। मैं creating gaming and entertaining content पे क्लिक कर रहा हूँ। उसके बाद आपको सॉफ्टवेयर का मेन you आई देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल है। यहाँ पे देख सकते हो all in one recorder, virtual presentator, game recording, schedule recording, सारे का ऑप्शन मिल जाएंगे आपको। तो सबसे पहले आपको मैं रिकॉर्डर दिखा देता हूँ। रिकॉर्डर पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपको रिजोल्यूशन का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे full H D, H D या फिर कस्टम रिजोल्यूशन आप लोग सेट कर सकते हो रिकॉर्डिंग के लिए। उसके बाद यहाँ पे सिस्टम ऑडियो का ऑप्शन मिल जाता है, मतलब आपको गेम साउंड रिकॉर्ड करना है कि नहीं करना, फिर स्पीकर से करना है, हेडफोन से करना है, उसका भी ऑप्शन आपको मिल जाता है। फिर माइक्रोफोन का ऑप्शन भी मिल जाता है, माइक्रोफोन का साउंड आप लोग रिकॉर्ड कर सकते हो, मतलब वॉइस ओवर टाइप वीडियो बनानी है तो वो भी कर सकते हो यहाँ पे। और यहाँ पे आपको सिस्टम ऑडियो या फिर माइक्रोफोन ऑडियो नहीं चाहिए तो ऑन ऑफ का बटन भी यहाँ पे अवेलेबल है। और लास्टली यहाँ पे वेबकैम का ऑप्शन भी अवेलेबल है। यहाँ पे मैंने वेबकैम कनेक्ट नहीं कर रखा, अगर आपने किया है तो आप लोग फेस कैम के तरीके से वीडियो भी रिकॉर्ड कर सकते हो। सारी सेटिंग करने के बाद यहाँ पे सिंपली आपको रिकॉर्ड पे क्लिक करना है और यहाँ पे एफ टेन और एफ नाइन की हॉट की यहाँ पे दी गई है स्टार्ट एंड स्टॉप करने के लिए रिकॉर्डिंग। अब आप स्क्रीन पे जो भी करने वाले हो सब कुछ रिकॉर्ड होगा। तो मैं आपको एग्जांपल के लिए खाली ब्लू स्टैक ओपन करके दिखा देता हूँ कैसे रिकॉर्डिंग होती है। तो यहाँ पे रिकॉर्डिंग स्टॉप करने के लिए एफ टेन प्रेस कर देता हूँ और जैसे मैं प्रेस करूंगा यहाँ पे ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएगा वीडियो एडिटर Wondershare का। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मेरी क्लिप भी ऑटोमेटिकली लोड हो गई जो मैंने अभी करंटली रिकॉर्ड की थी। अब यहाँ पे आप क्लिप में सब कुछ एडिट कर सकते हो, ट्रांजिशन डाल सकते हो, एडिटिंग डाल सकते हो, फिल्टर डाल सकते हो, स्लो मोशन कर सकते हो। और यहाँ पे जो लेआउट है सॉफ्टवेयर का वो बहुत ज्यादा सिमिलर है फिल्मोरा से, क्योंकि फिल्मोरा जो है वो भी Wondershare का ही है। तो मैं सजेस्ट करूंगा जो भी लोग फिल्मोरा में एडिट करते हैं अपनी वीडियोस वो ये सॉफ्टवेयर जरूर ट्राई करें, क्योंकि इसमें जो फैसिलिटी है वो फिल्मोरा से बहुत ज्यादा है। और ये जो सिक्स पॉइंट जीरो वाला जो नया वर्जन आया है उसमें तो और भी ज्यादा फैसिलिटी आपको मिल जाती है। और यहाँ पे ऊपर की साइड आप लोग देख सकते हो इफेक्ट, ट्रांजिशन, टेक्स्ट इफेक्ट सब कुछ आपको देखने को मिल जाता है। और बहुत सारे यहाँ पे चूज करने के लिए इफेक्ट्स है। आपको सिंपली ड्रैग एंड ड्रॉप ही करना रहता है, जो भी इफेक्ट आपको पसंद आता है वो डायरेक्टली आपके वीडियो में आ जाता है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मैंने इंट्रो में एक रैप वाला इफेक्ट लगाया, वो बहुत ज्यादा अच्छा लग रहा है। और सबसे मेन बात ये सारे के सारे इफेक्ट जो है वो फ्री ऑफ कॉस्ट है, यहाँ पे कुछ आपको पे नहीं करना है। मैंने आपके सामने ही डाउनलोड किया है और मैंने यहाँ पे कुछ लॉग इन वॉग इन पे वे कुछ भी नहीं किया है, ये सब कुछ ऐसे फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मिल जाता है ड्रैग एंड ड्रॉप करने के लिए। उसके बाद डेमोक्रेटर के और फीचर्स के बारे में बात करते हैं। यहाँ पे गेम रिकॉर्डर आपको मिल जाता है, उसका बेनिफिट मैं आपको थोड़ी देर में बताता हूँ, पहले बताता हूँ वो कैसे यूज करते हैं। तो जैसे ही आप लोग गेम रिकॉर्डिंग पे क्लिक करोगे यहाँ पे सिमिलर आपको इंटरफेस देखने को मिल जाएगा जैसे रिकॉर्डर पे मिला था। बस यहाँ पे डिफरेंस ये है आपको विंडो सिलेक्ट करना रहता है कि इसमें आपका गेम चल रहा है तो सिर्फ वही रिकॉर्ड होगा। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मेरा ब्लू स्टैक में free fire ऑन है, तो यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे ब्लू स्टैक का आइकॉन भी आ गया है। अब जो भी मैं ब्लू स्टैक के अंदर करूंगा वही रिकॉर्ड होगा, डेस्कटॉप में कुछ भी रिकॉर्ड नहीं होने वाला। इससे सबसे बड़ा फायदा यह है कि आपका जो रैम यूसेज है वो बहुत ही कम होगा। तो अगर आपका जो डेमोक्रेटर का नॉर्मल रिकॉर्डर है उसमें लैग देखने को मिल रहा है तो आपको गेम रिकॉर्डर ट्राई करना चाहिए, उसमें आपको लैग कम देखने को मिलेगा। उसके बाद कुछ और भी सेटिंग है, अगर आपको लैग देखने को मिल रहा है तो वो सेटिंग आप लोग कर सकते हो, मैं वो दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले आपको रिकॉर्डर में जाना है, उसके बाद यहाँ पे टॉप राइट पे आपको सेटिंग का ऑप्शन दिख रहा होगा, वहाँ पे जाना है आपको और यहाँ पे enable G P U acceleration on कर देना है अगर आपका जीपीयू अच्छा है तो, अगर नहीं है तो ऑफ रखना है। उसके बाद जो मेन फीचर की आपको बात की थी मैंने one twenty F P S वाली यहाँ पे रिकॉर्डिंग कर सकते हो। बट अगर आपका low end pc है, लैग देखने को मिल रहा है तो one twenty F P S वाला मत करना, सिक्सटी एफ पी एस रखो, उसमें आपको लैग कम देखने को मिलेगा। और यहाँ पे जो क्वालिटी वो भी आपको नॉर्मल या फिर लो कर देनी है अगर आपका हाई पे लैग हो रहा है। और आपका जो रिजोल्यूशन है वो भी आपको फुल एच डी नहीं रखना है, एच डी करना है, सेवन ट्वेंटी कर देना है, जिससे आपका रिकॉर्डिंग थोड़ी सी लो क्वालिटी में होगा बट आपका जो रिकॉर्डिंग होगा वो लैग फ्री होगा। डेमोक्रिएटर की और एक फीचर के बारे में बात कर लेते हैं जो कि है वर्चुअल ह्यूमन। ये उनके लिए बहुत अच्छा है जिन्होंने फेस रिवील नहीं किया है, बट ये फीचर यूज करने के लिए आपको वेबकैम की जरूरत पड़ेगी, वो ध्यान में रखना। I hope आपको आज की वीडियो में मजा आया होगा और आपको डेमोक्रिएटर खुद ट्राई करना है तो जैसा कि मैंने आपको बताया डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, पिन कमेंट में लिंक मिल जाएगी, आपको इजीली डाउनलोड वहां से कर सकते हो। और मैंने इस वीडियो में जो भी फीचर्स बताए वो सारे के सारे कंप्लीटली फ्री है, आपको कुछ पे नहीं करना है। और भूलना मत, इसमें one twenty F P S तक की रिकॉर्डिंग होती है, तो अगर आप लोग स्लो मोशन करते हो मोन्टाज इसमें तो आप लोग की स्लो मोशन बहुत ज्यादा स्मूथ लगेगी। तो मैं हाईली रिकमेंड करूंगा एक बार ये सॉफ्टवेयर जरूर ट्राई करना, ठीक है। लिंक डिस्क्रिप्शन में है और मैं मिलूंगा आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.